कि असस्तलाम Walaykum आप देख रहे हैं रुख्मान वीड यूट्यूब चैनल आज की विडियो में मैं आपको मैंगो डिलाइट बनाना सिखाऊंगी मैंगो डिलाइट बनाने के लिए हम यहाँ पे विपिन क्रीम का इस्तावाल करेंगे अगर आपके पास विपिन क्रीम अवेल एंकी skincare remove करने के बाद हम इस एकर मैंगो को रफळीचॉप करने के बाद एसके नदर add कर लेगे एक blender machine के नदर यहां पे मैंने मैंगो को रफळीचॉप और इसमें मैं फालट रास water एड करऊंगे अब हमら mostly puree प्यूरी राइडी करेंगे अब हम यहां पे mango gel ready करेंगे यह जो हमने mango की प्यूरी बनाई है इसको मैं add करूंगी maximum दो mango की प्यूरी आपने add कर देनी है और इसमें मैं maximum half glass से भी कम water add करूंगी तांके यह अच्छे से cook हो जाए और तक्रीबन half टेबल स्पून के क्रीब मैं इसमें कानफ्लोर add करूंगी तांके हमारी जेल जो है वह एक अच्छे से ready होज़े और हमें इसका एक स्ट्रों मिक्सर मिल जाए अब हम इसको स्पैचुला की मदद से अच्छे से mix करेंगे और एक टेबल स्पून के क्रीब मैं इसमें sugar add कर दूंगी और मैक्सिमम एक पिंच मैं इसमें food color add करूंगी orange color में तांके हमें प्यूरी की एक perfect shade मिल सके और हाफ पिंच मैं इसमें थोड़ा सा salt add करूंगी नमक की quantity आपने बिलिकुल कम रखनी है अब स्पैचुला की मदद से हम इसको पकाते जाएंगे अब चुकि हमने इसमें कांश्रोल भी आड़ किया है शूगर भी और मैंगो भी और लड़ी काफी ठीक है तो इस लिहाज स कि हम इसमें थोड़ा सा water roll add करेंगे अब हमें इसको ज्यादा देर कूप नहीं करना जब हम इसको फ्रीजर में रखेंगे ठंडा होने के लिए यह तब भी हलका सा थिक हो जाएगा बस अब हम इसको अच्छे से कूप करते जाएंगे इस तरह से आपने स्पेटुला की मदद से इसको मसलसल हलाते जाना है जिस भी चीज में कानफ्लोर एड़ किया जाए उसमें चमच को मसलसल चिलाया जाता है यह देखें इससे ज्यादा हमें प्यूरी को ठीक नहीं करना यह हमारी जैल अलम्दुलिला रेडी हो गई है जब इसको यहां पर साइड आ देखें इसका पेस्ट रूप होता है इसको अपनी तरफ खैंस को अपन कर लेंगे यह जी इस तरह से आपने इसको अपन कर लेना है और जितने क्रीम चाहिए वह आपने उपनी निगाह देने है बहुत सारे लोगों के पास अलेक्रिक बीटर नही कर रहे हैं अगर इसको बीट कर रहे हूं अगर आप लेक्रिक बीटर सेब्स यूज्व करेंगे तो इसको यूज़ करओगे इस स्यथा जड़ाओ ऑने में पंटूि激 अगर चिक्टर यह इस तार से हम तेज आतों के साथ इसको विस्क करेंगे आप जितना तेज विस्क चलाएंगे यह उतना अच्छा बीट होगा अभी भी यह वहली फॉर्म में नहीं आया जिसमें हमें चाहिए हम अजीद इसको बीट करेंगे हमारी क्यीम अच्छे से बीट हो गई है यह देखें कितना फुलफी डिजर्ट हमें मिले अब इसमें मैंगो प्यूरी आट कर देंगे यह जो प्यूरी है यह मैंने दो मैंगो के साथ बनाई है आपने मैंगो क्यूब करने के बाद उसको सिंपली ब्लेंड कर लेना यह जो हमारी विपिंग क्रीम थी यह नोन डेरी क्रीम है इसमें आपको शुगर आड़ करने की जुरूरत नहीं है और इसमें मिठास होती है यहां पर मैंने मैंगो केक उस्लाइस निखाल लें है जिनको हम क्यूब फॉर्म में कट कर लेंगे अलंग दो लिल्ला इस तरह से हम सारे चोटे-चोटे फाइन क्यूब रेडी कर लेंगे अब इसमें मैंगो दिलाइट प्रिजंट करेंगे यहां पर मेरे बास फुरूग केक है आपको भी फूटेक ले सकते हैं बैकरी से और इसको हम इसके अंदर अच्छे से सेट कर लेंगे यह हमने सारे फूटेक्स यहां पर सेट कर ली है और अब हम यहां से मैंगो जूस इसमें डाल रहे हैं इसमें आपने क्या करना है कि थोड़ा सा मैंगो लेना है कि क्या उसमे यामने वाटर एड कर देना है जो में करके हम काथ है इसे लगत करेंगे और कार में अंहीं की हूँब 2 बीदे करें गैeld अब हम यह क्रीम इसमें एड़ कर देंगे, एक दफ़ा इसको हम स्पेटुला की मदद से अच्छे से सेट कर लेंगे, अब अगेन हम इसमें फिर दुबारा से वैसे ही लेयर्स एड़ करेंगे, अब हम इस पर मेंगो क्यूब्स को स्प्राड कर दें गे, और उसी तरह से हम इस पर मैंगो जूज्इस एड़ कर देंगे, कुरीम के लिए अब यह जो हमने मेंगो जल रेडि किया था यह हम इस तरह स्प्राड कर देंगे, आप में इस तरह से तुप्पिक को गोल-गोल घुमाते जाना और यह इस तरह से एक आपका डिजाइन रेडी हो जाएगा अब हम यहाँ पे जली आड़ कर देंगे इसको हलका सा कलरफुल बनाने के लिए अलंग्दुलिला हमारा डिलिशियस मेंगो डिलाइट रेडी है आई होप यू लाइक इस वीडियो इंशाला आपसे नेक्स्ट वीडियो में लगा तो भी टेक क्यार अलाहाफीस